Hello and welcome back to channel guys, मेरा नाम है Ashish gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का अभी का ये जो वीडियो है वो बहुत हेल्पफुल होने वाला है आप लोगों के लिए। अगर आप महाराष्ट्र में BSc nursing के लिए अप्लाई कर रहे हो, अभी तक आपको एडमिशन नहीं मिला है, तो हमने मॉर्निंग में एक वीडियो डाला था जिसमें हमने मॉपअप राउंड के बारे में देखा था, यानी कि CAP round 4 mop up 2। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इंस्टीट्यूशनल लेवल लेवल राउंड के बारे में, जो कि government, private, unaided, minority colleges के लिए रहेगा। अब मुझे ये ये आपको क्लियर करना है कि Institutional round में गवर्नमेंट कॉलेजेस या फिर गवर्नमेंट में इंस्टीट्यूशनल लेवल राउंड तक सीट्स वेकेंट नहीं होते हैं, यानी कि जो आप प्राइवेट में इंस्टीट्यूशनल लेवल राउंड पे डायरेक्टली जाके एडमिशन करते हो तो कई सारे गवर्नमेंट कॉलेज पाँच ही है, उसमें मैक्सिमम एक तो कॉलेज स्टार्ट हुए हैं, सीट्स वेकेंट नहीं है और आपको डायरेक्ट जाके वहाँ पे एडमिशन लेना उसकी पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है। तो ये चीज़ पहले ही क्लियर करना आ, मुझे लगता है इम्पोर्टेंट है। फिर उसके बाद प्राइवेट कॉलेजेस और माइनॉरिटी जो भी कॉलेजेस है वहाँ पे जाके आप एडमिशन ले सकते हो, वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आते हैं इसके शेड्यूल पे। आ, ये जो पूरा शेड्यूल क्या है, ठीक है। पहली चीज़, अभी जो मॉपअप राउंड है वो 16 को ख़त्म होने वाला है। 16 अक्टूबर को मॉपअप राउंड ख़त्म होता है। 18 अक्टूबर को क्या होगा, Institutional round जो है या फिर इंस्टीट्यूशनल लेवल राउंड जो है उनकी seat matrix आएगी। मतलब सारे कॉलेजेस, सारे जो कॉलेजेस है उन कॉलेजेस की एक लिस्ट आएगी और वहाँ पे कितने सीट्स वेकेंट है वो कैटेगरी वाइज मेंशन होगा। उसके बाद एक चीज़ जो पहले मेंशन नहीं थी वो यहाँ पे मेंशन है, इंस्टीट्यूशनल लेवल राउंड की seat matrix आएगी ही आएगी with that provisional list of eligible candidates. तो जो हमने कई वीडियोस में बताया कि एलिजिबल एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट आती है, लेकिन पिछली बार नोटिस नंबर 14 में उन्होंने एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट के बारे में कुछ मेंशन ही नहीं किया था। शायद बाद में उनको समझ में आया होगा या फिर उन्होंने जो भी है वो करेक्शन किया होगा। तो एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट आएगी, जो इंस्टीट्यूशनल लेवल राउंड के लिए एलिजिबल है उनकी लिस्ट आएगी। कब आएगी? 18 अक्टूबर को, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, second thing, the eligible desirous candidate must apply in person, in person, any person to respective colleges. अगर आपका इस एलिजिबल लिस्ट, एलिजिबल कैंडिडेट्स के लिस्ट में नाम है और आप चाहते हो एडमिशन लेना लेना तो इन that case 19 अक्टूबर से लेके 22 अक्टूबर शाम के साढ़े पाँच बजे तक आपको क्या करना है, आपको उन पर्टिकुलर कॉलेज, जिस भी कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है ना, तो वहाँ पे कितने सीट्स वैकेंट है वो आपको 18 तारीख को समझने वाला है। तो जैसे आपको समझ में आ, समझता है वैसे ही आप उस पर्टिकुलर कॉलेज में जाइए इन पर्सन, मतलब ऑफलाइन है ये, वहाँ पे जाके आप अप्लाई करिए। पहले तो आपका आपको अप्लाई करना है। उसके बाद क्या है, ट्वेंटी थर्ड शाम के साढ़े छः बजे तक, तेईस अक्टूबर शाम के साढ़े छः बजे तक क्या होने वाला है कि जो लोगों ने उस पर्टिकुलर कॉलेजेस, हर एक कॉलेज का अपने अपने लेवल पे होगा, ठीक है, वो एट अ टाइम सबका कॉमन नहीं होगा, जैसे कैप वन कैप टू या फिर mop up one mop up two में हुआ है, वैसे नहीं होने वाला है। ये हर एक कॉलेज का अपने अपने लेवल पे सेपरेट होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, एक जनरल मेरिट लिस्ट आएगी जो कि कोटा वाइज रहेगी, मेरिट लिस्ट रहेगी, जनरल मेरिट लिस्ट रहेगी and quota wise merit list रहेगी। जनरल मेरिट लिस्ट में क्या रहेगा, जितने लोगों ने अप्लाई किया है उन सारे लोगों के नाम रहेगा। And quota wise merit list में तो फिर कैटेगरी अनुसार और जो भी बाकी सीट्स है उन उसके अनुसार जो भी कोटा पेन रिमेनिंग है तो वो कोटा, इंस्टीट्यूशनल कोटा या फिर कैटेगरी वाला कोटा, तो कोटा वाइज मेरिट लिस्ट आएगी, तो वो रहेगी सिलेक्शन लिस्ट वन। एंड इसके बाद जो सेपरेट वेटिंग वेट लिस्ट भी आएगी, मतलब वेटिंग लिस्ट भी आएगी जो कि नोटिस बोर्ड पे रहेगी एंड कॉलेज के वेबसाइट पे। तो आपको क्या करना है, जिस कॉलेज में आप जाने वाले हो उनकी वेबसाइट लो या फिर उनके WhatsApp नंबर पे आप WhatsApp ग्रुप रहेगा तो ग्रुप में आप <coughs> ऐड हो जाओ, सॉरी कनेक्टेड रहो, ताकि जो भी अपडेट्स है वो आप आइदर नोटिस बोर्ड या फिर उनकी वेबसाइट या फिर उनका जो भी ग्रुप रहेगा वहाँ पे वो बताते हैं, तो उनके साथ कनेक्टेड रहिए। ये कब होने वाला है, ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर। फिर उसके बाद ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर से लेके ट्वेंटी सेवेंथ अक्टूबर शाम के साढ़े पाँच बजे तक, ये तीन दिन है। यहाँ पे आपको क्या करना है, कॉलेज में जाके आपका एडमिशन कंफर्म करना है। तो तेईस तारीख को सिलेक्शन लिस्ट आने वाली है। एक बार आपको समझ में आया कि आपका एडमिशन उस पर्टिकुलर कॉलेज में हो गया है, तो 25 से लेके 27 तारीख तक आपको क्या करना है, उस कॉलेज में जाके आपके डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, एडमिशन प्रोसेस कर लेनी है। अगर आपको कॉलेज में एडमिशन लेना है तो, नहीं लेना है मत जाइए, इसके बाद एडमिशन नहीं होगे, ठीक है। उसके बाद जिन लोगों ने एडमिशन लिया है, तो जिन लोगों ने अप्लाई किया था, ठीक है, उसमें से कुछ मान के चलो दस लोगों ने अप्लाई किया था पाँच सीट से, पाँच में से चार सीट फिल हो गए, एक सीट बाकी है, तो उन लोगों के लिए सिलेक्शन लिस्ट नंबर टू आएगी, जिसमें जिन्होंने जिनका नाम आया था, जो ने जो ज्वाइन नहीं किए उनका नाम नहीं आएगा, जो वेटिंग लिस्ट में थे उनमें से लोगों का नाम आएगा एंड फिर से वेट लिस्ट भी आएगी।
जो कि वेबसाइट पे रहेगी, ये आएगा सत्ताईस तारीख को साढ़े छः बजे के बाद, मतलब साढ़े पाँच बजे तक ज्वाइनिंग है, एक घंटे के अंदर ही अंदर, पता नहीं कितना प्रॉम्प्ट होगा, बट लेट्स कंसिडर, उनको भी हम कंसिडर करते हैं कि चलो हो जाएगा साढ़े छः, सात बजे तक आएगा कि कितने सीट्स बाकी है एंड जो भी सिलेक्शन लिस्ट है सेकंड आएगी। फिर उसके बाद जो सेकंड लिस्ट में जिन लोगों का नाम है उनको 28 अक्टूबर से लेकर थर्टी, तीस अक्टूबर तक शाम, शाम के साढ़े पाँच बजे तक ज्वाइन करना है, रिटेंशन वगैरह फिल करना है, ठीक है। उसके बाद अगर ये दो राउंड होने के बाद या फिर इंस्टीट्यूशनल में ही दो सीट्स, Institutional round में ही दो सिलेक्शन लिस्ट आने वाले हैं, तो इन दो सिलेक्शन लिस्ट आने के बावजूद भी अगर कोई भी वैकेंसी रिमेन, मतलब कोई भी वैकेंसी वैकेंट रहती है, कोई भी सीट वैकेंट रहती है, तो उसे कहते हैं रेसिडुअल वैकेंसी। पिछली बार जब ये नोटिस आई थी, नोटिस नंबर 14, उसमें मैंने एक्सप्लेन भी किया था वीडियो में, फिर भी कई सारे डीएम्स आए, मैसेजेस आए, कमेंट्स आए कि ये रेसिडुअल वैकेंसी क्या होता है, रेसिडुअल वैकेंसी क्या होता है। रेसिडुअल वैकेंसी यानी कि ये दो सिलेक्शन लिस्ट होने के बावजूद अगर सीट्स वैकेंट रहते हैं तो उन्हें कहा जाता है रेसिडुअल वैकेंसी। तो इन रेसिडुअल वैकेंसी के बारे में वेबसाइट पे कॉलेज के और नोटिस बोर्ड पे जो भी है उसका अपडेट दिया जाएगा, वो दिया जाएगा थर्टी अक्टूबर, तीस अक्टूबर को शाम के साढ़े छः बजे तक। उसके बाद जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स है वो अपने डॉक्यूमेंट्स, फीस वगैरह के साथ यहाँ पे रेसिडुअल वैकेंसी के लिए आ सकते हैं इकतीस अक्टूबर तक अप टू वन पी एम। फिर इन सीट्स को फिल करना है ढाई बजे के बाद से, और ये इकतीस अक्टूबर, thirty first October is the last date. इसके बाद एडमिशन प्रोसेस नहीं होगा, ख़त्म। जितने एडमिशन हो गए वही एडमिशन्स, इसके बाद एडमिशन्स आगे होने नहीं वाले हैं। तो अगर आपको एडमिशन लेना है तो अगर आप एलिजिबल हो तो ही आपको Institutional round में एडमिशन मिलेगा। एंड ये Institutional round में भी दो होने वाली है। फिर उसके बाद रेसिडुअल वैकेंसी है, एंड रेसिडुअल वैकेंसी में भी इकतीस तारीख को ढाई बजे तक आपके लिए प्रोसेस है। तो वो सब कुछ base on the base of merit होने वाला है। एंड थर्टी फर्स्ट को ही ढाई बजे के बाद, मतलब शाम को वो जो भी जिन लोगों ने, जिन स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया है तो उनका फीडबैक मॉड्यूल कॉलेज अपलोड करने वाले हैं एंड ख़त्म, end, the end of the admission. And इस बीच कई सारे कॉलेजेस स्टार्ट होने वाले, कई सारे स्टूडेंट्स क्वेश्चन पूछते हैं कि कॉलेज कब स्टार्ट होगा। भाई मुझे पूछना या, मुझे पूछना या फिर किसी और को पूछना, कमेंट करना, इससे बेस्ट ऑप्शन मैं आपको बोलता हूँ, जो कॉलेज में आपका एडमिशन हुआ है उस कॉलेज को कांटेक्ट करो, उस कॉलेज के ऑफिस में कांटेक्ट करो, उनके WhatsApp ग्रुप पे आप रहोगे उनको कांटेक्ट करो, वही आपको अच्छे से बताएंगे कि कब कॉलेज स्टार्ट होगा। कई सारे कॉलेजेस है जो स्टार्ट हो चुके हैं, कुछ कॉलेजेस है जो स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। तो कॉलेज को ही कांटेक्ट करिए, वहीं से आपको करेक्ट एक्यूरेट आंसर, सही इन्फॉर्मेशन मिलेगी।
ठीक है, अगर आपका एडमिशन हो जाता है तो आपको मैं बोल देता हूँ, अगर आप हमारे SEMESTER BATCH, क्योंकि BSc nursing में अगर आपको अच्छा ये जो जर्नी अच्छी शुरू करनी है तो उनके लिए हमने SEMESTER FIRST BATCH launch कर रखी है और अभी हमारा बर्थडे बैच ऑफर चल रही है जिसमें आपको ये जो थ्री थाउजेंड वाला कोर्स है, पहले ये सिक्स थाउजेंड को था तो उसको हमने रिड्यूस करके थ्री थाउजेंड किया था। इसमें भी हमारे बर्थडे ऑफर में हमने इसको ई एम आई में, ई एम आई पे देने का आ, आ, आपके लिए ऑप्शन यहाँ पे लेके आए, जिसमें इसमें I think two two hundred या फिर ऐसा कुछ ऑफ आपको मिलेगा अगर आप ई एम आई पे लेते हो। ये जो प्राइस है ना उससे कम ही प्राइस पे आपको मिलने वाला है एंड उस पर भी टू हंड्रेड ऑफ मिलेगा। तो देखो आपको एट ए टाइम नहीं पे करना है, नाइन फिफ्टी रुपीज़ के आसपास कोई ई एम आई है तो नाइन फिफ्टी के आ, मतलब नाइन फिफ्टी के आसपास आपको पे करना है एंड that's it. तो ई एम आई पे आप ले सकते हो अगर थ्री थाउजेंड या फिर टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड आप एट ए टाइम नहीं पे कर सकते हो। इतना ही नहीं, अगर आप एट ए टाइम पे करना चाहते हो तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ऑफ मिल सकता है अगर आप हमारा coupon code A G five hundred use करते हो तो। इसके बाद आपको ये ऑफर सीधा फाइव हंड्रेड ऑफ मिलेगा, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे या बैच आपको मिलेगी। और इसके लिए लिमिटेशन है, ये सिर्फ ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स के लिए ही है। अगर ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स इसमें ज्वाइन हो जाते हैं तो इन दोनों में से एक भी ऑफर आपको नहीं मिलेगी। सो हरी अप, अगर आपका ऐसा है कि एडमिशन डेफिनेटली होने वाला है तो वेट मत करिए एडमिशन होने का, या फिर अगर हो गया है एडमिशन तो जल्द से जल्द बैच में ज्वाइन करिए। सिक्सटीन्थ अक्टूबर, सिक्सटीन अक्टूबर से हमारी बैच स्टार्ट होने वाली है, क्लासेस स्टार्ट होने वाले हैं। ऑलरेडी कुछ वीडियोस हमारे वहाँ पे रिकॉर्डेड अपलोड हो चुके हैं और आने वाले दिनों में और भी वीडियोस वहाँ पे आने वाले हैं। तो definitely that will help you. Introductory, introductory जो पार्ट है वो आपको समझ में आएगा and definitely this course will help you. आपका जो बेसिक नॉलेज uh, uh, जो होना चाहिए, इसमें सिर्फ हम आपको टीच ही नहीं करेंगे, कुछ स्पेशल क्लासेस भी हो गए, uh, सिर्फ थ्योरेटिकल थ्योरेटिकल ही नहीं, बट समथिंग अदर देन जो आपका कॉलेज या फिर करिकुलम है उसके अपार्ट फ्रॉम that भी हम काफ़ी कुछ चीज़ें आपको uh, देंगे that will eventually push you, आपको इनकरेज करेगा uh, वो चीज़ें to be a good nurse in future. तो यस डेफिनेटली आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा अगर ये जो प्रोसेस है इसमें अगर आपके कोई भी डाउट है, यस इसमें हंड्रेड डाउट रहेगा डेफिनेटली, एक सौ से भी ज़्यादा डाउट्स इसमें डेफिनेटली आपके रहेगा। तो यहाँ वहाँ पूछने से बेटर ये रहेगा कॉल बुक करिए हमारे साथ। Yes call book paid consultation है, बट यही चीज़ है, अगर ज़रूरत है मतलब आपको कुछ चाहिए तो उसका वैल्यू है। आज के डेट में हर एक चीज़ का वैल्यू है एंड हमारे टाइम का भी वैल्यू है, इसलिए ये कॉल या फिर कंसल्टेशन जो है वो पेड कंसल्टेशन है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हमारे साथ कंसल्टेशन कॉल बुक करिए। विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स हमारी तरफ से आपको कॉल आएगा अभी कॉल टाइम पे आएगा, पहले काफ़ी बुकिंग्स थी, अभी ठीक है, तो नॉर्मल टाइम पे आपको कॉल हमारी तरफ से आएगी। और आपके जो भी डाउट है वो आप लिख के रखिए पहले ही, जब हमारी तरफ से आपको कॉल आएगा उस टाइम पे ये मत बोलिए हमें, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स करते हैं ऐसे कि मैं यहाँ पे हूँ, मैं वहाँ पे हूँ, मैं बाहर हूँ, मैं आपको बाद में कॉल करता हूँ। नहीं, एक बार हमारी तरफ से कॉल आया, ख़त्म। आप ये चीज़ कर सकते हो कि आप आपकी तरफ से टाइम डाल सकते हो, वहाँ पे आपके लिए हमने वो भी चीज़ दे रखी है कि आप आपका टाइम डालिए, उस टाइम पे मुझे कॉल करें, ऐसा आप दे बोल सकते हो। उस टाइम पे हम आपको कॉल करेंगे एंड उस टाइम पे अगर आप अवेलेबल होते हो तो हमारी बात होगी, अगर आप अवेलेबल नहीं होते हो फिर से तीन बार हम ट्राई करेंगे एंड हम ट्राई करेंगे कि आपके डाउट्स सॉल्व करें। So that's it in today's video. अगर वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल पर नए हो Subscribe करिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एडमिशन ही नहीं, इसके बाद आपके पूरे नर्सिंग करियर में जो चीज़ चाहिए, चाहे वो जॉब हो, करियर अपॉर्चुनिटीज़ हो, एवरीथिंग इस चैनल पे उसके रिलेटेड कंटेंट आपको मिलने वाला है। तो पूरा चार साल का इन्वेस्टमेंट इस मतलब ये Subscribe करते, जैसे आप Subscribe करते हो तो चार साल के लिए ये अच्छा इन्वेस्टमेंट आपके लिए रहेगा। इवन चार साल ही क्या, लाइफ टाइम के लिए ही मैं बोल दूँ तो भी आ, सही रहेगा। तो बने रहिए हमारे साथ, चैनल को Subscribe करिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन करिए और हमारे साथ स्टे ट्यून करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। बाय।